Hi friends, welcome back to Everstudy Classes. So finally, finally the date has been announced. तो HPSC PGT Commerce Examination first जो स्टेज है हमारा वो फाइनली कंडक्ट होने वाला है। आपका जो स्क्रीनिंग टेस्ट है it is going to be conducted very soon, सितंबर के अंदर कंडक्ट होने वाला है। नाइन्थ और टेंथ सितंबर के जो डेट्स है वो हमारे पास ऑलरेडी आ चुके हैं इस एग्जामिनेशन को लेकर। तो अभी आने वाले लिमिटेड डेज में क्या चीजों पे आपको फोकस करना है, क्या आपकी स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए, उसके ऊपर एक छोटा सा डिस्कशन करते हैं। आइए फटाफट से इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो प्यारे दोस्तों, आने वाले 40 डेज के लिए हमारे पास ये एजेंडा है। सबसे पहला है जी कंप्लीट दी पेंडिंग सिलेबस। तो सबसे पहली प्रायोरिटी पे आपकी ये चीज होनी चाहिए कि जो भी सिलेबस आपका पेंडिंग है आप उसे कंप्लीट करें। अकाउंटेंसी है, बिजनेस स्टडीज है, जो भी टॉपिक रह गए आ, आप उसे कंप्लीट करें। चाहे टॉपिक आपको लग रहा है बहुत मुश्किल है, चाहे आसान है, आप उसे एक बार कंप्लीट कर लें। जो भी मुश्किल टॉपिक है उससे हो सकता है सवाल आसान ही आ जाए, और जो आसान टॉपिक है उससे सवाल टेढ़े भी आ सकते हैं। तो आपका जो सिलेबस का प्रिपरेशन है दैट शुड बी डन। आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाने के बाद आपको previous year क्वेश्चन और मॉक टेस्ट पे फोकस करना है। देखो previous year क्वेश्चन आपको HPSC PGT के लिए तो शायद इतने नहीं मिल पाएंगे, बट आपके जो बाकी स्टेट पीजीटी के एग्जाम्स होते हैं, एच स्टेट का पेपर होता है, तो वो वाले जो क्वेश्चंस होते हैं ना, आप उनको जरूर सॉल्व करना। उससे आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा और आपको पता लगेगा कि स्टेट लेवल पे आपके जो पीजीटी पेपर होता है उसके अंदर किस लेवल के किस तरीके के सवाल पूछे जाते हैं। और इसके अलावा आपको मॉक टेस्ट भी लगाने चाहिए। देखो मॉक टेस्ट आप लगाएंगे उससे आपको थोड़ा सा और कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा कि आप सवालों को सॉल्व कर पा रहे हैं, आंसर कर पा रहे हैं, तो यू विल फील कॉन्फिडेंट कि आप एग्जाम में भी कर पाएंगे। इसके अलावा आता है जी राइटिंग प्रैक्टिस, और राइटिंग प्रैक्टिस अभी सब्जेक्टिव वाला जो पेपर है उसके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस वाले स्टेज के लिए तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये। तो अगर आपके पास टाइम बचता है पहली दो चीजें करने के बाद तो आप थर्ड स्टेप पे जाइए, अदरवाइज अभी के लिए थर्ड स्टेप को स्किप भी कर सकते हैं। अगर राइटिंग प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हफ्ते में आप कोशिश कर सकते हैं कि एक दो घंटे का राइटिंग प्रैक्टिस कर लें, या फिर डेली बेसिस पे half an hour writing practice के लिए लगा लें। अभी इससे ज्यादा अभी लगाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अभी मेन टारगेट आपका होना चाहिए कि आप अपने जो मॉक टेस्ट हैं, एमसीक्यूज हैं, उन पे ज्यादा फोकस करो। राइटिंग प्रैक्टिस अभी थोड़ा सा सेकेंडरी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो अगर आपके पहले दो वाले पार्ट पूरे कंफर्टेबल हैं तभी इस पे मूव ऑन करना। और प्यारे दोस्तों, कुछ ऐसी चीजें आपको बता देता हूं जो कि आपको ध्यान में रखनी है इन आने वाले लिमिटेड डेज के अंदर। सबसे पहली चीज है स्टिक टू योर सिलेबस। तो आपके सिलेबस का प्रिंट आउट तो हमेशा आपके पास होना ही चाहिए, या आपके पास सेव होना चाहिए अपने कंप्यूटर में, मोबाइल में। तो आप अपने सिलेबस पे एक बार सारे टॉपिक्स में नजर डालें और उन पे टिक लगा लें कि सारे टॉपिक्स आपके कवर अप हुए हैं या फिर नहीं हुए हैं। कोई भी रह गया तो आप उसे फटाफट से कवर अप कर लीजिए।
और इसके अलावा प्यारे दोस्तों, आपके जो स्टेट लेवल के पीजीटी एग्जाम्स होते हैं ना, उसमें जो एग्जामिनेशन में सवाल पूछे जा रहे हैं उसमें फैक्चुअल ओरिएंटेशन काफी ज्यादा देखने को मिल जाता है। तो काफी सारे फैक्ट्स आपसे पूछ लेते हैं, तो सारे फैक्ट्स को अगर आपको लर्न करना है तो उसके लिए आप उन्हें नोट डाउन भी कर सकते हैं, उससे याद भी हो जाएंगे और कुछ कुछ आपका लिखने का हैबिट भी बना रहेगा, जो कि अच्छी बात है, आपके सब्जेक्टिव पेपर में भी काम आ सकता है। तो जैसे आपके अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हो गए, आपकी डेफिनेशन कौन सी किसने दी है, कौन सा थ्योरी किसने दिया है, तो ये सब चीजें आपके एग्जाम में पूछी जा सकती हैं, काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट रहते हैं ये। तो ये सारी चीजें जो है ना आपको याद कर लेनी है। और इसके अलावा you must attempt mock test, तो मॉक टेस्ट कुछ जरूर लगाना। मॉक टेस्ट आप लगाओगे तो आपको फील आएगा कि हाँ एग्जामिनेशन में सवाल आएंगे तो आपको उन्हें कैसे हैंडल करना है। तो थोड़ा सा उस वाले एनवायरनमेंट में, थोड़ा सा उस वाले फील में आप जरूर कुछ ना कुछ मॉक टेस्ट लगाइए, ताकि आपका कॉन्फिडेंस थोड़ा सा बूस्ट हो जाए और एग्जाम का जो डे है आपके लिए थोड़ा सा नॉर्मल बन जाए कि आपने ऐसे मॉक टेस्ट पहले भी लगा रखे और एग्जाम आपके लिए थोड़ा सा नॉर्मल हो जाएगा और आप उस दिन इतने ज्यादा टेंस और अनकंफर्टेबल फील नहीं करेंगे। तो ये चीजें आपको जरूर करनी चाहिए आपके एग्जामिनेशन से पहले। एंड प्यारे दोस्तों, आपके लिए specially Everstudy classes PGT commerce के सभी कोर्सेज पे फ्लैट 40% ऑफ लेकर आया, जिसमें आपको HPSC PGT Commerce के कंप्लीट कोर्स और क्वेश्चन बैंक पे फ्लैट 40% ऑफ मिल जाएगा। आपको प्रोमो कोड PGT40 apply करना है and this is going to remain valid only for a limited period of time. तो आप हमारे साथ जुड़ के भी अपना जो प्रिपरेशन है उसे कंप्लीट कर सकते हैं और प्रैक्टिस और मॉक टेस्ट भी लगा सकते हैं। सो थैंक यू प्यारे दोस्तों, ये थी एक छोटी सी चर्चा आपके आने वाले HPSC PGT Commerce examination के ऊपर। तो ये वाला जो एग्जामिनेशन है फाइनली कंडक्ट होने वाला है, तो आपका एफर्ट जो है पूरा होना चाहिए, उससे भी ज्यादा ही होना चाहिए। ये वाले एग्जामिनेशन हर बार नहीं आते हैं, ये आपको साल, दो साल, तीन साल में एक बार देखने को मिलते हैं। तो अभी आपका जो एफर्ट है इस तरीके का होना चाहिए कि ये वाला एग्जामिनेशन फिर दोबारा तीन साल बाद ही देने को मिलेगा। तो मेक श्योर कि आप इसमें अपना बेस्ट शॉट दे रहे हो और कुछ भी आपको छोड़ना नहीं है, कोई भी माइंड में आपकी चीज रहनी नहीं चाहिए। आप अपनी तरफ से जितना कर सकते हो सभी करके जाओ, ताकि आपके नेक्स्ट स्टेज में पहुंचने के जो चांसेस है वो यहाँ पे मैक्सिमाइज हो जाएं। आज के लिए इतना ही। Thank you, bye, take care, all the best.